बुढ़वानी मच्चों आज सुमें आप लों को क्लास 6 सब्जिक्ट फिरिक स्पार्ट लेजन फिक पंचायती राज इससे पहले कल हमने भाग एक पढ़ा चुगा है और भाग दो आज इसमें हम ग्राम पंचायत संविधन सरपंच ग्राम पंचायत के कारें बराय के जो है कि रूप में परदान के रूप में कारव कड़ती हैं रीगत्त संविधन के लिक में पर उप सुर्प कि पनाया कैसी डियार रता है इसकत से किया रहता है इसके बादब तो ग्रांपिजायत के संध्राइब 7-25 के बीच में बूती है और इसमें गाहों के जितने भी भैस लोग होते हैं जो 18 साल के ओगे होते हैं वो लोगों वो डालते हैं उनका चुना करते हैं अगर इसमें से कोई भी व्यक्ति का परतिंदित नहीं होता है तो इस तरह से सरकार दो मिलाओं को अंशुचि जाते जाती के लोगों को नामित कर सकती है इस प्रकार से इसका प्रकार कितने साल के लिए होता है पांच वर्स के लिए होता है तो यह जो है यानि कि यह पांच वर्स के लिए गठिक किया जाता है पांच वर्स के बाद फिर से इसका चुना आता है इसी प्रक्रिया के तरह इसके भी चुना पर आ जाते हैं जैसे कि उस इस गाहों के स्दस्रिफ जतने ही होते हैं ड़र्चाच वहीं लोगांगों हो रुटाते अब दीचेबी पॉइंट अलाते हैं धारम पंछाट का प्रमुखосκों प्रढdd Instead क्याते हैं वह सरपंच कहलाता है यानि गाम का जो प्रमुक होता है वह सरपंच कहलाता है और सरपंच ग्राम पंचाद के सदर सुद्वारा पांच वर्ज के लिए चुना जाता है जिसका वह कारकाल कितने वर्ज के लिए होता है यह भी पांच वर्ज के लिए चुना जाता है इस तरह से यारि कि ग्राम पंचाद के सदस से जो चुने जाते हैं वो भी पांच वर्ष के लिए होते हैं सरपंच भी वह पांच वर्ष के लिए होते हैं और सरपंच को उसके कारे में सहता देने के लिए सह सरपंच भी होता है ग्रांपंचत के कार्य क्या होते हैं हिए जच्छा के सुधाया चोप भी रहाँ पर आप जो बशुचे सांधित पर यहां पर जो चाहरी मिवस्था उन चाहिए जैसे मचरी स्प्लुग हो और बशु वेयर और इस तरह से बहुत सारे काम ऐसे सब्सक्राइबूने चिंख सम्देज बच्छों के रासन आते हैं ग्रंपंचात, बहुत सारे काम रान पंचात के होते हैं ऐसे 29 बिल्डिवों पर इंकों निवले की तुरूप से कारे करना हुता है और आय के सुर्थ क्या होते हैं आय के सुर्थ हैतें गामिये बैपारमने वलेवस्तों अपर कर्व निये जाते हैं वह इंक साहती है मवेश्यожд까요 क क्या लीत्रिति से सुर्थ इनको मिलता है इंसक्तर को दुकाने मेलों पर क्र्सष मिलता है चोटी अप्रादिक मादों में लोगों पदन्द लगापतर भी स् Sound है और जिला पड़सकी मिनने वाले दान इसको फूता होता है यानि की इनके आई के सुरूत क्या है जो टेक्सियों कर होते है वह है उसका मेन परता है प्लस मेंस ऑने बता हुपाता है तो आपको यह बताए करेंस कि घराम के बहते है जो जो हाँ की बैक्ति होते हैं बैस्ट यानी का अठानाव गण होते हैं वह लोग मिनकर के इनका चणाह करते हैं। और इनकर जुना सिर्फ पांच साल के लिए होता है और पांच साल के बाद जहें फिर सिर्चुना करा जाते हैं फिर दूसरे बैपी चुन करके आते हैं और अगर कोई बैक्ती कोई प्रपिदित तो किसी का नहीं ख़ड़ा होता है तो सरकार इसमें दो महिलांग को जोकी अंचिची जाती है निशुची जन जाती के लिए होते हैं उनको खड़ा कर सकती हैं सरकार लिगार के अंदर दर हैं और संगठल इनका 5 वर्ष के लिए होता है। सरपन्च इसके बाद आते हैं। सरपन्च कभी इसी तरह से गोट के द्वरह ही इनका उन्हीरमाट किए जाता है। इनको दीचुना जाता है और यह भी 5 वर्ष के लिए ही चुने जाते हैं। ग्रामित वे भिवस्थाईन आँ कात्धार्म में बिरह दने के लिए गणड़ाहाय। तो उसका पनिक्टार करना इन्यों कही कारूँ होता है एक सब सब्पंच भी होते हैं इनके साथ इनके देरवाल करी के लिए और आएके क्या इनके स्रोथ होते हैं जो कर लगाय जाते हैं वही इनके आएके स्रोथ होते हैं लो गाते हैं उसके बार पथा की अंगी मुझे बस्क के बार है वहां आगको आचे लाइक सुखा 20 विवस्तां रहा होती है इसको लिख लेंगे लिखने के बाद जो है इसको इसके फिल इंदे ब्लेंग्स को अपनी बुक में कम्प्टीट करेंगे लेकिन लेशन को जब तक अच्छी तरह से आप पढ़ेंगे नहीं आपको समझ में नहीं आएगा तो इसी तरह से लेशन को पढ़ने के बाद ही आप सबस्वार तो शेलों वो सब्वाइब करसा टे जी के?